दीपावली के मूर्त के संसे को दूर करने के लिए आचारों ने साफ किया कि एक नवंबर को दीपावली का मूर्त है सभी लोग एक नवंबर को दीपावली मनाएं चर्चाओ का बेसे बन गया था कि दिवाली कम मनाई जाएगी जिसको लेकर आचारों ने साफ किया कि दिवा वासियों को हार्दिक सुब काम नाएं ये प्रैस वारता सभी आचारियों की इस मंतब्य में इस विसे में रखी गई है कि अमावश्या तिथी दो दिन पड़ रही है 31 अक्टूबर और 1 नवंबर पूरे देश में ये भ्रह्म भेला हुआ है कि धीपावली का महापर वो जो ह जाये किस दिन मनाया जाये अगर दो दिन अमावश्या तिथी है तो कुछ लोगों का आचारियों का कहना है कि 31 अक्टूबर को मनाई जाये किसी का कहना है कि एक नमंबर को मनाई जाये तो सभी आचारेों ने यहां एकत्रत होका सतिनाराइट मंदिर पर सभी मंदिर के महंत हैं यहां और आसपास के सहर हैं सिकवभाद है और जसराना है टूडला है सिरसागंज है सभी से यहां आचारे आई हैं सब का आपस में मनतब्बे हुआ है कि बाकई में धर्म गरंतों के स सास्त्रों के अनुसार दीपावली का ग्ली परर्व है इसे किस दिन मनाया जाएं तो धर्मसिंदू निरणेसिंदू और भी जो हमारे सास्त्रे सभी का अध्यायन करने के बात एक संबत सभी सास्त्रों काis सभी आइकमत होकर यह कहा है कि पूरे एक नवंबर को दीपावली का पर्व मनाना चाहिए क्योंकि प्रदूष व्यापिनी अमावश्या है और प्रातर सूर्य उदे के समय भी है और साम को सूर्य आस्ति के समय प्रदूष काल में भी है तो जो प्रदोशकाल में हमावश्या है वह है पूरे दिन और रात्री यानि दूसरे दिन सुरुदे तक मानने होगी इसलिए सभी लोग धूम धाम से देशवासी एक तारीक को ही दीपावली का परो मनाएं और इसमें कोई कहीं संदेह नहीं है हमने अभी जानकारी ली थी आयोध्या में जो वहां के महंत जी हैं उनसे भी बात हुई उन्होंने भी अपना वक्तब्य प्रस्तुत किया है कि एक नवंबर को ही दीपावली का महापर्व होना चाहिए तो इस बिसे में हम लोगों का एक मंद है कि हम सभी आचारी मिलकर देश में कम से कम तेवहार एक दिन मनाया जाए लोग सभी लोग उस खुसी को एक साथ मनाएं जिससे कि ब्रोधा भाशन हो और सभी लोगों के लिए मुहूर्थ का कोई समय नहीं है उसमें विसेश समय जो कि एक बैठक है सत्यनाराइन बंदिर में हम सभी आचार्यों की तरफ से मेरा यह निवेदन है सभी देश वास्यों को बहुत-बहुत सुब कामनाय एक तारीक एक नवंबर को दीपावली महापरु मनाना चाहिए